आज के इस वीडियो में हम चाने के कि आँखों के ऊपर खीरा क्यों रखाता है जैसी कि आप में देखा होगा अकसर स्पैश्वली गर्ग्स आइस के ऊपर में खीरा रखती हैं क्या बागे इसका हमारे आँखों पर कुई फाइदा होता है या फिर यह कॉस्माटिकली हम अप बहुत जादा इंफर्मेटिव होने पाली है आप वीडियो लांस तक जरू देगे अगर आप चैनल पर नए है और अभी तक अगर आपने हमारे यूट्प चैनल से स्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए इस चैनल पर हम आपके साथ में आई हेल्थ, आई मेक सारी वीडियो सारी इंफर्मेशन से एकरते हैं तो चैनल को जरू सिस्क्राइब करें जैसे कि हमारी स्कीन के लिए हमारी बोड़ी के लिए काफी अच्छा होता है इसमें हाइडिटिंग प्रॉपर्टी स्पाइज आती है जो हमारी ओवरोड बोड़ी को हाइड्रेट रख कि हमारी आइस के ऊपर में खीरे के जो स्लाइसे होते हैं उसको ठंडा करके रखा जाता है एक तो जब आप ठंडा करके रखते हो खीरा तो उससे आपकी आइस और्टोमेटिक री फ्रैस हो जाती है क्योंकि उसमें आइस की प्रॉपर्टी इसके अलाबा खीरा में अपनी प्रॉपर्टी सोती है जैसे की खीरा में थाइमिन विटमिन बी सिक्स इसके अलाबा इसमें एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी और हाइटिन प्रॉपर्टी इस आते हैं जो हमारी आइस की स्वैलिंग को कम करता है इस पैशली तो अगर आपकी आइस बहुत सादा होई नहीं है और किसी भी रिजन की विज़त से अगर आपके आँखों में सूचन है तो आप खीरा ठंडा करके 10 मिट के लिए आपके आँखों के उपर रखें आपके आँखों के जो स्वैलिंग है जो सूचन है वो काफी हत्तक कम हो जाएगी इसके अलाबा खीरा का लगा चुझको काली जहाई दिखाई देती है काली थब्बे दिखाई देते हैं वह पी आटोमेड़ लिगो डिश होते रहते हैं इसके अलाबा आइस को फ्रेस करता है और आइस को काफी हल्दी बनाता है तो वीक में एक वार आपी खीरे की स्लाइस को छणना करके रख सकते हैं तो जैसे आपकी नेटर स्कीन है उस कलर में आ जाएगा इसके अलावा स्वैलिंग कम हो जाएगी और आपकी आई फिर से रिफ्रेस हो जाएगी तो आई होब आप बताशल के होगा कि खीरा हमारी आंको प्यक्व रक्खाता है क्या इसके फाइदा होता है फिलाल इस विडियो में इतना जिया कॉमेंक शिक्षण में बताएगे ईसे लगाए विडियो आईस से क्यू committee को कुई हो आप आप कॉमेंक सिक्षण में जरू है कमेंट करें वीडियो को लाइक करना श्यार करना बिलकुल ना भूलें सो चेक क्यारे आप यूसेल्फ थैंक यू सो मच